हेलो दोस्तों, मैं हूं आशिक राज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों, इस सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि Blogger डॉट कॉम में आपका जो ब्लॉग है उसमें सेटिंग्स के अंदर बहुत सारे सेटिंग्स हैं, उसमें आज मैं बताऊंगा कि पोस्ट सेटिंग क्या होता है। ठीक है, पोस्ट सेटिंग और कमेंट्स, कमेंट सेटिंग जो है यहाँ पे देख सकते हैं, इसके अंदर जो सेटिंग्स है उसको हम लोग कैसे यूज़ करते हैं और वो क्या होता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको अपने Blogger डॉट कॉम में अपने ब्लॉग में आ जाना है और सेटिंग्स के अंदर आना है। ये जो है 2021 का नया इंटरफेसेस है। ठीक है, उससे पहले जो था वो पुराना, पुराना इंटरफेस था, उसमें उतना इस तरह से नहीं था। ठीक है, तो ये अपडेट, अपडेटेड इंटरफेस है ब्लॉगर का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पोस्ट के अंदर कुछ यहाँ पे सेटिंग्स हैं। तो पोस्ट सेटिंग के अंदर आ जाना, पोस्ट सेक्शन के अंदर, और यहाँ पे सेटिंग्स क्या है, पहला max post show on shown on main page. Main page पे कितना पोस्ट शो करना चाहिए, तो यहाँ पे लिखा हुआ है सेवन पोस्ट। तो यहाँ पे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं सेवन फाइव टू थ्री जो भी आपको लिखना है यहाँ पे लिख के यहाँ पे सेव कर देंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट टेम्पलेट, ये ऑप्शनल है, आप इसे दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते। तो कैसा टेम्पलेट आपको चाहिए, तो pre format at the post editor to each new post. यहाँ पे पोस्ट टेम्पलेट का ऑप्शन आपको देना है कि पोस्ट के पहले या बाद में क्या लिखा जाएगा, तो वो आपको यहाँ पे दे देना है। ठीक है, यहाँ पे जो भी आप दे सकते हैं हाय हेलो करके जो भी होता है। उसके बाद इमेज लाइट बॉक्स, यहाँ पे देख सकते हैं showcase images in overlay on top of post, मतलब कि पोस्ट के ऊपर इमेज दिखेगा, वो ऐसा यहाँ पे ऑप्शन ऑन है। अगर इस, आप इसको ऑफ करना चाहते हैं ऑफ कर देंगे। यहाँ पे जैसे देख सकते हैं कि पोस्ट के ऊपर, पोस्ट के साथ यहाँ पे देख सकते हैं ये पोस्ट है और उसका इमेज है, तो इस तरीके का यहाँ पे ये ऑन किया गया है, इसलिए वो यहाँ पे दिख रहा है। और नेक्स्ट है ideas panel, show suggested topics and questions. आपको जो है कि सजेस्टेड टॉपिक्स एंड क्वेश्चन यहाँ पे दिखेगा। इसके बारे में आप अगर ज़्यादा पढ़ना चाहते हो तो यहाँ लर्न मोड पे जाएं, राइट क्लिक करके या इस पर क्लिक करके लर्न मोड पे जाएंगे तो वहाँ पे दिखेगा। नेक्स्ट जो सेटिंग्स है उसमें है कमेंट सेक्शन। तो कमेंट सेक्शन में जो सेटिंग्स है, पहला कमेंट लोकेशन, तो कहाँ से कमेंट किया गया है वो यहाँ पे दिया जाता है। Comment location full page, popup window या हाइड करके है, एम्बेडेड है, या कमेंट लोकेशन कैसे देना है तो एम्बेडेड करना है या फुल पेज करना है, वो उस तरह का आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं, पॉपअप विंडो या फुल पेज या एम्बेडेड। ओके, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो है who can comment, आपके जो कि पोस्ट पे कौन कमेंट कर सकता है। यूजर्स विथ गूगल अकाउंट यहाँ पे दिया हुआ है, users with Google account. Any one, यहाँ पे only member of this blog, यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑप्शन है। तो यहाँ पे एनी वन फर्स्ट है इंक्लूडिंग एनोनिमस, मतलब कि इसमें जिसको भी कोई भी बोट वगैरह कोई भी यहाँ पे कमेंट कर सकता है। बोट मतलब कि कंप्यूटर वायरस भी हो सकता है, कोई भी भेज सकता है, तो उसको मैंने यहाँ पे ऑफ किया हुआ है। और यूजर्स विथ गूगल अकाउंट, जिसके पास जीमेल आईडी है, गूगल का अकाउंट है, उसमें आ, वो बंदे यहाँ पे मेरे ब्लॉग पे मेरे पोस्ट पे कमेंट कर सकते हैं, ऐसा मैंने यहाँ पे ऑप्शन ऑन किया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन है only member of this blog, ये जो ब्लॉग है मेरा उसका जो मेंबरशिप होता है वो मेंबर जो ले लेता है बंदा, तो वो सिर्फ मेंबर ब्लॉग को ब्लॉग पे पोस्ट कर सकता है, नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं तो कोई आएगा ही नहीं। को कौन अभी नया जो नया वेबसाइट हम लोग बनाएंगे तो उसमें कौन सा मेंबरशिप लेने जा रहा है, नहीं लेगा ना। आपको तो ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स चाहिए, तो आप जो है कि गूगल अकाउंट जिसका भी है, लगभग बंदा जो भी जीमेल आईडी जो भी मोबाइल यूज़ करता है सबके पास जीमेल आईडी है, गूगल अकाउंट है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जितना भी समझ लीजिए कि कितना करोड़ आदमी के पास मोबाइल है और कितना लोग के पास यहाँ पर जीमेल आईडी है, तो जो भी अगर खोजेगा तो वो लोग इसमें कमेंट कैसे कर सकता है, सिर्फ सिर्फ गूगल गूगल अकाउंट होना चाहिए। तो हर आदमी के पास गूगल अकाउंट है तो वो बंदा कर सकता है, तो उससे हमने हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक आ सकता है अपने वेबसाइट पे, ठीक है। तो ये सिर्फ इसी को मैंने यहाँ पे ऑन किया हुआ है और सेव कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है कमेंट मॉडरेशन, कमेंट के अंदर मॉडरेट कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे ऑलवेज है, समटाइम नेवर है, मतलब कि कभी नहीं मॉडरेट कर सकते, जब कर सकते हैं सिर्फ डिलीट कर सकते हैं। Okay, reader comment captcha, show word verification for readers who comment, यहाँ पे कैप्चा का भी ऑप्शन मैंने ऑन किया हुआ है, जो बंदे मेरे मेरे पोस्ट पे कमेंट करेंगे उसको कैप्चा फिल करना पड़ेगा या बोलना पड़ेगा I am not robot करके, इस तरीके का उनको ऑप्शन आएगा। Comment from message, form message, जो फॉर्म का जो जो फॉर्म आएगा, कमेंट फॉर्म जो आएगा, जो कि एक पोस्ट पे जो आदमी जो कमेंट करता है उसका जो फॉर्म आता है वो फॉर्म मैसेज क्या रिप्लाई करेगा, वो यहाँ पे ऑप्शन आया है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो सेटिंग्स है वो है ईमेल। तो पोस्ट यूजिंग ईमेल यहाँ पे आया हुआ है, तो डिसेबल मैंने किया हुआ, आप इनेबल कर सकते हैं। कमेंट नोटिफिकेशन ईमेल, तो नोटि ये नो नो कमेंट, यहाँ पे there are no emails, ठीक है, कोई ईमेल नहीं आया हुआ है। पेंडिंग कमेंट नोटिफिकेशन ईमेल यहाँ पे देख सकते हैं Ashique Raj seven at the rate Gmail dot com है।
Invite for more people to come in notification email, तो किसी को इनवाइट करना है उसी तरीके से जैसे कि परमिशन ऊपर मैंने बताया था। और ईमेल पोस्ट टू, यहाँ पे ऑप्शन जो है ईमेल पोस्ट टू, कोई ऑप्शन नहीं यहाँ पे कुछ नहीं है। पेंडिंग पोस्ट नोटिफिकेशन ईमेल और invite more people to post notification, notification से पहले क्या कर सकते हैं, नोटिफिकेशन के बाद क्या कर सकते हैं वो। ठीक है दोस्तों, आगे कुछ और बचे हुए हैं सेटिंग्स, उसके बारे में मैं आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा। वो, हो सके तो वो लास्ट वीडियो होगा, लास्ट वीडियो होगा सेटिंग्स का। तो बस इतना ही पे मैं ख़त्म करता हूँ ये वीडियो, और आगे आने वाले वीडियो के लिए स्टे कर सकते हैं मेरे चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। जो भी बंदे नए हैं ब्लॉगर पे उनको सीखना है तो आप उन्हें इनवाइट कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video.